Khargone जिला मुख्यालय से 10 किलोमीटर की दूरी पर बसा ग्राम सिंनखेड़ा ग्राम, जहां अर्धरात्रि को सोए हुए परिवार पर अचानक दीवार गिरने से मामूली चोटें आई।
इस आवास की समस्या को लेकर ग्राम पंचायत से लगाकर जनप्रतिनिधियों एवं प्रशासनिक अधिकारियों तक का दरवाजा खटखटाया है। सिंनखेड़ा ग्राम में अपनी गरीबी हालत के चलते हुए मेहनत मजदूरी कर अपना जीवन यापन कर रही हाजरा बी पर उस समय विपत्ति आई जब वह अपने परिवार के साथ अर्धरात्रि को सो रही थी, जहां अचानक दीवार गिरने से पूरा परिवार बाल बाल बचा है। जब इस संबंध में जनप्रतिनिधि ने हाजरा बी से संपर्क साधा तो उन्होंने अपना दुखड़ा रोते हुए बताया कि आज तक मुझे शासन की किसी योजना का लाभ नहीं मिला। वहीं अचानक दीवार गिरने से हाजरा बी का आशियाना अब जमींदोज हो चुका है और अब वह खुले में रहने को मजबूर है। बरूड़ से रामेष्वर कुमरावत की रिपोर्ट।
ये मकान की क्या समस्या है आपके?
मकान रात को गिर गया हमारे ऊपर में, बच गई सब पोरिया पारी बच गए।
कितने साल से हैं सिंनखेड़ा में रह रहे हो आप?
80-90 साल की रह रही हूँ, कच्चा मकान ही में रह रहे, आज अभी तक कुटी मेरी आई नहीं। और
ग्राम पंचायत में आपने आवेदन किया था?
हाँ किया था, 8 साल हो गया, कोई नहीं दिया।
सरपंच और सचिव आए थे ग्राम आपके मकान गिरा इसे देखने?
हाँ, 4-6 चक्कर के लिख लिख के ले गए।
क्या कहना है उन लोगों का?
देंगे देंगे, देते नहीं।
अब आपका मकान गिर गया है तो आप कहाँ रहोगे आप?
अब कहाँ रहेंगे, उसमें रहेंगे फुटला टुटले में। कौन देता हमको मकान?
क्या नाम है आपका?
हाजरा भाई।
ये हजरा बीबी का मकान रात में अचानक से गिर गया है, इस संबंध में क्या कहना है आपका?
इनका आवास कच्चा था और ग्राम पंचायत से आवास प्लस में इनका नाम जोड़ा गया है। तो शासन स्तर से लक्ष्य कम प्राप्त होने की वजह से अभी तक इनको कुटीर नहीं दी गई है। जैसे शासन स्तर से लक्ष्य बढ़ाया जाएगा और आवंटन प्राप्त होगा वैसे इनको कुटीर सैंक्शन कर दी जाएगी।
भाई, गांव में ऐसे बहुत लोग वास्तविकता पात्र है, इसमें मतलब आप क्या कहना?
शासन स्तर से लक्ष्य कम प्राप्त होने की वजह से दिक्कतें हैं। हमने शासन स्तर से मांग करी है कि हमारे यहाँ लक्ष्य बढ़ाया जाए और जल्द से जल्द समस्या का समाधान हो जाएगा।
क्या नाम है आपका?
महेंद्र पाटीदार, ग्राम पंचायत सिंनखेड़ा सचिव।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।